नमस्कार दोस्तों, कौटिल्य क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। जैसा कि हमने कल एक टॉपिक लिया था, इकाई का अंक निकालना, उस टॉपिक के बारे में हमने डिस्कस किया था। आज हम एक और टॉपिक ले रहे हैं, वर्गमूल ज्ञात करना। कोई भी आपको कितनी भी बड़ी संख्या दे रखी है उसका वर्गमूल कैसे ज्ञात करते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो उनके लिए आपको कुछ हद तक वर्ग संख्याओं का आना चाहिए, उसके बाद हम कैसे वर्गमूल निकालते हैं हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे हमने पहले ये लिख दिया है एक से दस तक की वर्ग लिख दिया संख्याओं का। अब आपको कोई संख्या दे रखी है उसका वर्गमूल कैसे निकालते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कोई आपको संख्या दे दिया सिक्स टू फोर वन, ऐसी कोई संख्या है, और ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से ही लिखा हुआ मिलता है अक्सर। हो सकता है वो यूं लिख दे सिक्स टू फोर वन का वर्गमूल ज्ञात कीजिए, तो भी एक ही बात है, यानी ये पूरी संख्या इसकी पावर वन बाई टू है, उसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो इसका वर्गमूल कैसे निकालते हैं देखते हैं। हमें इसको सोल्व करने के लिए क्या करना है, पीछे से हमेशा दो डिजिट ले लेनी है। कितनी डिजिट लेंगे? दो डिजिट लेंगे। इसमें हम देखेंगे इकाई का अंक हमें क्या प्राप्त हो रहा है, एक। इकाई का अंक प्राप्त हो रहा है हमें एक, जिसके बारे में हमने कल डिस्कस किया था। इकाई का अंक जो शुरुआती अंक होता है उसको एक कहते हैं, इकाई वाला अंक एक हो गया। अब यहां हम देखेंगे कि कौन सी संख्याएं हैं जिनमें इकाई का अंक या जिनके वर्ग में इकाई का अंक हमें एक प्राप्त हो रहा है। तो एक के वर्ग में हमें इकाई का अंक एक प्राप्त हो रहा है और फिर नौ के वर्ग में हमें इकाई का अंक एक प्राप्त हो रहा है। तो जब हम इस संख्या का वर्गमूल निकालेंगे तो हमें प्राप्त होने वाले वर्गमूल में इकाई का अंक हमारा या तो एक होगा या फिर नौ होगा, या तो हमारा एक होगा या फिर हमारा नौ होगा इकाई का अंक। इतने तक क्लियर हो गया इन दो अंकों से। अब हम देखते हैं कि आगे संख्या जो बची हुई है वो कितनी है। आगे हमारे पास संख्या 62, कौन सी संख्या है? 62। तो हमें यह देखना है कि यहां जो वर्ग लिखे हुए हैं उनमें किन दो संख्याओं के वर्गों के बीच में 62 आता है। तो हम ये देखते हैं कि 49 और 64 के बीच में कहीं ना कहीं 62 होगा। इसमें हमें हमेशा छोटी संख्या लेनी है, यानी 7 के वर्ग और 8 के वर्ग के बीच में कहीं ना कहीं 62 होगा। हमें छोटी संख्या लेनी है, छोटी संख्या हमें प्राप्त हो रही है 7, यानी आगे वाला अंक हमारा होगा 7। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं, या तो 71 इस संख्या का वर्गमूल होगा या फिर 79 इस संख्या का वर्गमूल होगा। तो इन दोनों में से कौन सा होगा? तो हमने जो आगे अंक लिखा है 7, दोनों में क्या लिखा है 7, 7 और उससे एक अधिक 8, इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हम पाते हैं 56, हमें प्राप्त होता है 56। अब हम देखेंगे तो जो रूट में संख्या दे रही है 62 आगे वाली संख्या, वो इस 56 से बड़ी है या छोटी है, यानी हमारा 62 जो रूट में है वो बड़ा है 56 से, 62 बड़ा है 56 से। तो इस दोनों संख्याओं में वही हमारा आंसर होगा जो बड़ा है। अगर ये संख्या यहां वाली छोटी होती तो आंसर होता छोटे वाला। अब हमारे पास बड़ी संख्या प्राप्त होती है तो हमारा आंसर भी क्या हो जाएगा 79। ये इस संख्या का वर्गमूल होता है।
इसी तरीके से और संख्या देखते हैं, जैसे लिखा हुआ है सिक्स एट एट नाइन, इसका आपसे वर्गमूल पूछ लिया कि सिक्स एट एट नाइन का वर्गमूल क्या होगा। काम वही करेंगे, पीछे वाली दो डिजिट इकाई का अंक हमें प्राप्त हो रहा है नौ, हम देखेंगे कि इकाई का अंक हमें तीन के वर्ग में प्राप्त होता है नौ और दूसरा सात के वर्ग में प्राप्त होता है नौ, यानी हमारा इकाई का अंक जो इसके वर्गमूल में आएगा उसका या तो तीन होगा या फिर हमें सात प्राप्त होगा, या तो तीन होगा या फिर सात प्राप्त होगा। अब देखेंगे आगे डिजिट जो बची हुई है वो है 68, आगे की संख्या है 68, 68 हमें प्राप्त होती है चौसठ और 81 के बीच में, यानी आठ के वर्ग और नौ के वर्ग के बीच में आपको कहीं ना कहीं 68 प्राप्त होगी। हमेशा हमें छोटी वाली संख्या लेनी है आठ, तो हमारा आंसर या तो 83 होगा या फिर 87 होगा। अब इन दोनों में से कौन सा होगा ये देखने के लिए 8 जो हमने दोनों में लिखा है उससे एक अधिक यानी 9, जब हम 8 और 9 को गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 72। अब देखिए दोस्तों, जो आगे वाली संख्या थी 68 वो 72 से बड़ी है या छोटी है, तो हम पाते हैं कि 68 छोटी है, 68 छोटी है 72 से, तो हमारा आंसर भी छोटा वाला होगा यानी 83 होगा। एक एग्जांपल और देखते हैं, जैसे एक संख्या दे रखी है 15129, 15129, इसमें हम वर्गमूल कैसे ज्ञात करेंगे? तो वही काम करना है कि आप पीछे वाली दो डिजिट में इकाई का अंक देखेंगे 9, तो 9 इकाई का अंक हमें प्राप्त होता है तीन का वर्ग और सात का वर्ग, यानी हमें प्राप्त वर्गमूल में इकाई का अंक या तो तीन होगा या फिर सात होगा। अब आपकी संख्या बची है एक सौ इक्यावन, वन फाइव वन, वो कहां प्राप्त होगी? तो इन दो संख्याओं के बीच में एक सौ इक्यावन प्राप्त होगा, 144 और 169 के बीच में। हम छोटी संख्या लिखते हैं यानी 12 लिखेंगे। अब आपका जो इस संख्या का वर्गमूल होगा वो 123 या 127 होगा। अब इन दोनों में से कौन सा है ये ज्ञात करने के लिए वही काम करना है कि आप आगे वाली संख्या जो हमने लिखी थी 12, 12 और उससे एक अधिक 13, इन दोनों को गुणा करेंगे। इनको गुणा करेंगे तो हम पाएंगे 156। अब हमें देखना है कि जो रूट में संख्या आगे वाली थी, पीछे वाली दो डिजिट छोड़ने के बाद एक सौ इक्यावन, ये छोटी है 156 से और ये छोटी है, इसका मतलब आपका आंसर भी छोटा वाला ही होगा। अगर रूट वाली संख्या बड़ी होती तो आंसर भी बड़ा वाला होता। इसी तरीके से एक और देखते हैं, one seventy nine five six, one seventy nine five six, इसका वर्गमूल कैसे ज्ञात करते हैं? दो डिजिट ली, इकाई का अंक आपको प्राप्त हो रहा है छह, छह प्राप्त होगा या तो चार के वर्ग में छह प्राप्त होगा या फिर छह के वर्ग में छह प्राप्त होगा। तो प्राप्त वर्गमूल का इकाई का अंक आपको प्राप्त होगा या तो चार या फिर छह। अब हम देखते हैं आगे की संख्या। आगे की संख्या 179। 179 किन दो संख्याओं के वर्गों के बीच है? तो 179 आपको प्राप्त होगी 169 और 196, यानी 13 का वर्ग और 14 के वर्ग के बीच में। हमें हमेशा छोटी संख्या लेनी थी तो हम ले लेंगे 13, इधर भी ले लिया 13। अब देखेंगे 134 और 136 में से हमारा वर्गमूल कौन सा होगा? तो 13 जो हमने आगे लिखी गुणा एक अधिक 14, इनको हम गुणा करेंगे तो हम पाएंगे एक सौ बयासी। अब हमें यह देखना है कि रूट वाली संख्या अंतिम दो डिजिट छोड़ने के बाद जो संख्या रहती है वो प्राप्त गुणनफल से बड़ी है या छोटी है। तो हम पाते हैं कि ये छोटी है एक सौ बयासी से, 179 छोटी है एक सौ बयासी से, ये छोटी है तो आपको प्राप्त वर्गमूल भी छोटा वाला ही होगा। अगर ये बड़ी बड़ी होती तो आपका प्राप्त वर्गमूल बड़ा वाला होता। अब यही कोई थोड़ी सी बड़ी संख्या जैसे आपको यूं दे दी, शून्य वाली जो संख्या होती है इसका वर्गमूल निकालना है, तो इसका बहुत इजी से आप शून्य वाली संख्याओं का वर्गमूल निकाल सकते हैं। पहली बात तो जो शून्य दे रखे हैं वर्गमूल में वो सम संख्या में होना चाहिए। अगर सम संख्या में नहीं है तो वो संख्या पूर्ण वर्ग नहीं होती है। जो शून्य अंतिम संख्या में दे रखे हैं वो शून्य सम संख्या में दो, चार, आठ, छह ऐसा कुछ होने चाहिए, तभी वो संख्या पूर्ण वर्ग होगी। अब इसको सोल्व करने के लिए आप देखेंगे 625 का वर्ग वर्गमूल कितना होता है, तो 625 का वर्गमूल होता है 25, 625 का वर्गमूल होगा 25, और दो शून्य दे रखे हैं उनका अगर आपको वर्गमूल निकालना है तो आप एक शून्य में बदल दोगे, और एक शून्य वाली संख्या का अगर आप वर्ग ज्ञात करते हो तो उसे डबल शून्य में बदल दोगे, आपका इसका वर्गमूल हो जाएगा 250, वर्गमूल आ जाएगा 250। इसी तरीके से एक संख्या और देखते हैं 17956, इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। हम वही दो संख्याएं लेंगे, इकाई का अंक आपको प्राप्त हो रहा है 6, तो 6 आपको मिलेगा 4 के वर्ग में और 6 मिलेगा 6 के वर्ग में, यानी आपका जो इकाई का अंक होगा वर्गमूल में वो 4 होगा या फिर 6 होगा। आगे मिला आपको 179, तो 179 मिलेंगे आपको 13 और 14 के दोनों के वर्गों के बीच में, तो आप छोटी वाली संख्या लिखेंगे 13, यहां भी लिख देंगे 13, यानी अब आपका वर्गमूल या तो 134 होगा या फिर 136 होगा। तो हमने आगे लिखा था 13, उससे एक अधिक यानी 14 से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा 169 और 14, 183। अब 179 जो दे रखा है वो 183 से छोटा है, यानी आपका आंसर भी छोटे वाला होगा 134, 134। ये वर्गमूल थे सिंपल संख्याओं के जो वर्गमूल दे रखे होते हैं ये। अब हम थोड़ा शून्य वाला एक दो क्वेश्चन और देखते हैं। जैसे आपको कोई संख्या दे रखी है दो सौ छप्पन फोर टाइम्स जीरो, बहुत ही इजी मेथड है, आराम से इसको सोल्व कर सकते हैं। आपको यह पता होना चाहिए कि दो सौ छप्पन कौन सी संख्या का वर्गमूल है। आपको दिए गए शून्यों की संख्या सम संख्या होनी चाहिए। तो शून्य चार दे रखे हैं, सम संख्या है। हमें पता है कि दो शून्यों का वर्गमूल एक शून्य हो जाएगा, इधर दो शून्यों का वर्गमूल एक शून्य हो जाएगा और दो सौ छप्पन का वर्गमूल हमें पता है सोलह होता है। इसका मतलब दी गई संख्या का वर्गमूल होता है सोलह सौ हो जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई संख्या आपको मान लो ये दे दी दस हजार, इसका पूछ लिया वर्गमूल, तो ये दो शून्य एक शून्य में बदल जाएंगे, ये एक शून्य में, और यहां पर हो जाएगा हंड्रेड, यानी इसका वर्गमूल आपको प्राप्त होगा हंड्रेड। ये वर्गमूल निकालने की एक छोटी सी ट्रिक थी। धन्यवाद दोस्तों।